भाई देखिए साहब, अगर आप भी पॉलिटेक्निक 2021 में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। पिछले तीन साल से अपने इस चैनल से हज़ारों स्टूडेंट्स को टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में सेलेक्ट कराने के पश्चात अब बारी है Pandey ji Technical official application को लॉन्च करने की। तो बताते हुए स्टूडेंट्स बहुत खुशी हो रही है कि आप सभी के बीच में हमारा एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पर लॉन्च हो चुका है। इसे आप आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको गूगल प्ले स्टोर में Pandey ji Technical सर्च करना होगा, वहाँ से आपको हमारा एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके, और एप्लीकेशन में कई प्रकार के स्मार्ट कोर्सेज चल रहे हैं जिनकी प्राइस मात्र हंड्रेड रुपीज़ है। हंड्रेड रुपीज़ पे करके आप किसी भी Smart Course को परचेज कर सकते हैं और अपनी तैयारी आज से शुरू कर सकते हैं। इससे सस्ता आपको कहीं नहीं मिलेगा, और सस्ता तो छोड़िए, सबसे ज़बरदस्त कंटेंट यहाँ पे मिलेगा आपको, क्योंकि एक चैप्टर के दो पार्ट बनाए गए हैं। पहले पार्ट में पूरा का पूरा थ्योरेटिकल लेक्चर और दूसरे पार्ट में पूरा का पूरा क्वेश्चन आंसर्स बहुत ही स्मार्ट तरीके से आपको बताया गया है। तो अगर आपको इस बार सिलेक्शन लेना है तो हमसे ज़रूर जुड़िए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो वीडियोस का लिंक मिल जाएगा। एक तो Smart Course कैसे खरीदें, उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख लेंगे। अगर आप Smart Course को बिल्कुल फ्री में लेना चाहते हैं तो मात्र एक काम आपको करना होगा, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। हो सके तो आपको Smart Course फ्री में भी मिल सकता है। God bless you all students. ज़बरदस्त तैयारी कीजिए और इस बार पॉलिटेक्निक के टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन लीजिए। God bless you all, take care. और इस क्वेश्चन को मैं ट्रिक से भी आपको बताऊंगा कि पांच संयोजी यौगिक मिलाने पर निम्न में से किस प्रकार का अर्धचालक का निर्माण होता है। पांच संयोजी यौगिक मिलाने पर किस प्रकार के अर्धचालक का निर्माण होता है। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, फटाफट से बताइए, है ना। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे देखिए, मैंने आपको पी टाइप और एन टाइप अर्धचालक बताया था, ठीक है। पी टाइप और एन टाइप अर्धचालक बताया था। पी, पी आप लिखते हैं तो इस तरीके से लिखते हैं, एक खड़ी पाई लगा देते हैं और तीन में का आधा इस तरीके से कर देते हैं, और तीन भी आप लिखते हैं तो इस तरीके से दो उल्टा सी को मिला देते हैं। ट्रिक सीखिए कैसा है। पी टाइप अर्धचालक में एक खड़ी पाई करते हैं और एक तीन में का मतलब आ, उल्टा सी लगा देते हैं तो ये पी हो जाता है। और तीन लिखने के लिए क्या करते हैं, दो उल्टा सी को एक ही में मिला देते हैं तो तीन हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि पी में भी उल्टा सी है और तीन में भी उल्टा सी है, अर्थात पी टाइप अर्धचालक के निर्माण में तीन संयोजी जो अशुद्धि है उसका एक तरीके से प्रयोग किया जाता है, मतलब ऐसी अशुद्धियों का प्रयोग किया जाता है जिसका संयोजकता तीन है पी टाइप अर्धचालक के लिए। और पांच संयोजी मिलाने पर निम्न में से किस प्रकार का अर्धचालक बनेगा? तो देखिए, पांच संयोजकता वाला अगर आप अपद्रव्य मिलाते हैं तो इस स्थिति में आपका एन टाइप अर्धचालक बनेगा। कौन सा? एन टाइप अर्धचालक बनेगा। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने ट्रिक से बताया। पी टाइप अगर याद है तो जस्ट उसका उल्टा, पी टाइप में अगर तीन अर्ध संयोजकता मिलाया जा रहा है तो एन टाइप में पाँच। तो इस क्वेश्चन का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि आवेशन की क्रिया में स्थानांतरण होता है किसका? आवेशन की क्रिया में किसका स्थानांतरण होता है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है। तो ये तो सिंपल है भाई, आवेशन की क्रिया में इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण होता है। ठीक है, इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर होता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि किसी अचालक को प्रेरण द्वारा क्या कर सकते हैं? किसी अचालक को प्रेरण के द्वारा क्या किया जा सकता है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है। देखिए, अचालक की बात हो रही है तो अचालक को आप क्या कर सकते हैं? प्रेरण के द्वारा आकर्षित या आवेशित नहीं कर सकते। ठीक है, क्योंकि उसमें जो है वो इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन बिल्कुल भी नहीं होते अचालक में, इसलिए प्रेरण के द्वारा भी आप उसे आवेशित नहीं कर सकते। इस क्वेश्चन का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगर यह चालक होता तो डेफिनेटली है कि आवेशित किया जा सकता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है कि एक चालक पर बारह दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम ऋण आवेश है। इस चालक पर सामान्य अवस्था में इलेक्ट्रॉन अधिक हैं, कितने अधिक हैं? देखिए कैसे निकालेंगे स्टूडेंट। देखिए इसी टाइप का क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। सामान्य अवस्था से कितने इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं एक चालक पर, जबकि बारह दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम ऋण आवेश है। ठीक है, Q बराबर N into E एक फॉर्मूला आप जानते होंगे स्टूडेंट्स, Q बराबर N into E। अब इसमें आपको क्या-क्या मान दे रखा है, सबसे पहले तो आप ये नोट करेंगे। देखिए आवेश का मान दे रखा है, आवेश का मान कितना दे रखा है, बारह गुणे दस की घात बारह दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, और इलेक्ट्रॉन कितने अधिक हैं यानी n का मान पूछ रहा है, तो यहाँ से n का मान निकालेंगे तो n बराबर स्टूडेंट हो जाएगा q बटा E हो जाएगा ना। अच्छा, Q का मान, आवेश का मान है बारह दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, ठीक है, और बटे में इलेक्ट्रॉनों का आवेश होता है एक दशमलव छः गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, ठीक है। दस की घात माइनस उन्नीस से दस की घात माइनस उन्नीस कट गया, और इसका सिंपल कैलकुलेशन अगर आप करते हैं तो n का मान कितना आ जाएगा, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस। तो इस क्वेश्चन का n बराबर आठ आंसर करेक्ट हो जाएगा, इस क्वेश्चन का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, अब चूंकि चालक पर धन आवेश है अतः चालक पर सात इलेक्ट्रॉन की कमी होगी। ठीक है, चालक पर धन आवेश है, एन का मान किसमें आया, पॉजिटिव में आया, ठीक है। तो इस स्थिति में हम क्या करेंगे, इस स्थिति में कहेंगे कि सात इलेक्ट्रॉन की कमी है। अभी भी समझ में नहीं आया, फिर से समझ लेते हैं। कह रहा है कि एक चालक पर बारह दशमलव आठ गुणे दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम ऋण आवेश है। इस चालक पर सामान्य अवस्था से कितने इलेक्ट्रॉन अधिक हैं? तो इलेक्ट्रॉन अधिक कह रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब उस पे इलेक्ट्रॉन कितने अधिक हैं, तो एन का मान आठ इलेक्ट्रॉन अधिक हैं, ठीक है। तो चालक पर धन आवेश है, अतः चालक पर सात इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी, ठीक है भाई, समझ में आ रहा है।